Hello guys, welcome to our channel. जैसे कि हमारा class eleven का चैप्टर चल रहा है, chapter number four, distribution of ocean and continent. और इससे पहले हम ऑलरेडी फोर लेक्चर अपलोड हो चुके हैं इस पर, और ये लेक्चर नंबर फाइव है जिसमें आज हम ये कंप्लीट कर लेंगे अपना chapter number four. Okay guys, start करते हैं। हमने पिछली वीडियो में प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट के बारे में स्टार्ट किया था, टाइप्स ऑफ प्लेट मूवमेंट के बारे में हमने पढ़ा था एंड उसमें हमने देखा था डाइवर्जेंट बाउंड्रीज़ के बारे में, कन्वर्जेंट, एंड हमने पढ़ा था ट्रांसफॉर्म बाउंड्रीज़ के बारे में भी। एंड उसमें हमने बहुत डिटेल में पढ़ा था कि आखिर कन्वर्जेंट में क्या होता है, कन्वर्जेंट बाउंड्रीज़ में क्या होता है। तो वहाँ पर हमने देखा था कन्वर्जेंट बाउंड्रीज़ में जो है सबडक्शन होता है जोन का, यानी कि जो हमारी प्लेट होती है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, जो हमारी क्रस्ट होती है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। यही हमने डाइवर्जेंट में पढ़ा था। डाइवर्जेंट में हमने पढ़ा था कि वहाँ पर कंस्ट्रक्ट होती है, यानी कि हमारी बनती है। ओके, लेकिन और ये थर्ड वन हमारे ट्रांसपोर्ट बाउंड्रीज़ में हमने क्या पढ़ा था, उसमें ना ही कोई हमारी क्रस्ट डिस्ट्रॉय होती है और ना ही प्रोड्यूस होती है। ओके, उसमें सिंपल मूवमेंट होती है। और आज हम पढ़ने वाले हैं, जब मूवमेंट की बात हो रही है तो कुछ ना कुछ रेट तो रहा ही होगा मूवमेंट का, तो वो रेट कैसे आइडेंटिफाई होता है और वो कितना होता है, किस रेट से मूवमेंट होती है कि हम लोग कैसे पता लगाएंगे। तो उसके लिए जो है पता लगाने के लिए बहुत सारे मेथड है, उसमें से वन ऑफ the है हमारा ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, यानी कि जी पी एस के थ्रू, सैटेलाइट के थ्रू पता लगाते हैं। आ, बहुत टाइम के बाद एक लंबे पीरियड तक हम रिकॉर्ड करते हैं चीज़ों को एंड उसके बाद हम उस चीज़ को एनालाइज करते हैं, देखते हैं क्या कितना मूवमेंट हुआ है। अब मूवमेंट के लिए आप अगर देखें तो the strips of normal reverse magnetic field that parallel the mid oceanic ridge help the scientist determine the rate of plate movement. तो कहीं ना कहीं साइंटिस्ट ने क्या करा, ये जो मिड ओशनिक रिजेस के पास ये जो हमारे माउंटेन्स की रेंज बन रही है, इनकी स्टडी करी, इनकी मैग्नेटिक फील्ड की स्टडी करी, उसके बिहाफ पे उन्होंने पर्टिकुलर रिजेस का रेट बताया कि किस रेट से हमारी जो मूवमेंट हो रही है प्लेट में वो बताया। उसमें से देखें तो हमारा जो आर्टिक रिजेस है उसकी सबसे स्लोवेस्ट रेट माना जाता है मूवमेंट का, two point centimetre per year. Okay, वहीं अगर हम देखें दूसरी तरफ the East Pacific rise near Iceland in the South Pacific about thirty four kilometre west of Chile has the fastest fastest rate more than fifteen centimetre per year देखने के लिए मिल जाता है। और ये जो रेट्स हैं वो वेरी करते हैं, ये रेट्स जो है वेरी कर सकते हैं, हर प्लेट्स के अकॉर्डिंग ये वेरी कर सकते हैं। और अगर आप देखें तो ये हमारा क्या है, आर्टिक रिज है, तो इसकी हमें मूवमेंट बताई two point five centimetre per year. Okay, अब यहाँ पर आगे बात होती है forces for the plate movement.
Wegener propose his theory of continent continental drift. Continental drift. Most scientist believe that the earth was solid, the earth was solid and motionless body. Okay, बहुत साइंटिस्ट का मानना था कि जो अर्थ है वो सॉलिड है और मोशनलेस बॉडी है। ओके, उसमें कोई मोशन नहीं हो सकता। Concept of sea floor spreading and unified theory of plate tectonic emphasized that the both the surface of the earth and the interior are not static and motionless but are dynamic. जैसे कि अभी हमने पढ़ा सी फ्लोर स्प्रेडिंग में हमने और प्लेट टेक्टोनिक में अभी हमने क्या पढ़ा, हमने यही तो पढ़ा कि हमारा जो इंटीरियर है अर्थ का वो भी स्टैटिक नहीं है, वहाँ पर भी जो मैग्मा है, यहाँ एस्थेनोस्फीयर है, वहाँ पर भी कंटिन्यूसली मैग्मा में मूवमेंट हो रही है, उसकी वजह से प्लेट में भी मूवमेंट हो रही है ऊपर। एंड यही देखा हमने कि मोशनलेस नहीं है, डायनेमिक है। The fact that the plates move is now a well expected fact. ठीक है, ये देखें तो हमारा बहुत आज के टाइम में ये तो माना ही जाता है, अब इतनी थ्योरी हमें हम पहुंच चुके हैं, इतनी रिसर्च हो सकी है कि ये एक्सेप्ट किया जाता है कि हाँ जो ये है डायनेमिक नहीं है, ओ सॉरी <laughs> डायनेमिक है और स्टैटिक नहीं है हमारी जो अर्थ है। आगे बढ़ते हैं, the mobile rock beneath the rigid plates is believed to be a moving in a circular manner. The heated material rises to the surface, spreads and begin to cool and then shrinks back into a deeper depth. वही बात कही गई, जो यहाँ पर हमारा मैग्मा है, जो रॉक्स है, वो क्या हो रहा है, फिर यहाँ से सब बाहर आ रहा है, इरप्शन हो रहा है, फिर ये क्या हो रहा है, यहाँ पर आपका स्प्रेड हो जा रहे हैं, फिर ठंडे हो जा रहे हैं, कूल हो जा रहे हैं, फिर धीरे धीरे करते करते ओल्डर हो जा रहे हैं, then फिर वापस ये नीचे यहाँ पर आपका कन्वर्जन हो रहा है दो ओशनिक प्लेट में, फिर नीचे चले जा रहे हैं। तो ये पूरा प्रोसेस क्या है, कन्वेक्शन करंट हमने जो पढ़ा था ना, कन्वेक्शन करंट इससे पहले हमने पढ़ रखा है कन्वेक्शन करंट, तो वही साइकिल है पूरी। यहाँ पर पहले क्या हो रहा है, सरफेस पे आ रहा है, फिर फैल रहा है और फिर आपका वो सॉलिडिफाइड हो जा रहा है, कूल हो जा रहा है, एंड then वापस वो सिंक बैक डीप में चला जा रहा है और फिर मैग्मा बन जा रहा है। तो इसी साइकिल को जो हमने पढ़ा था, this cycle is repeated over and over to generate what scientist call a convection cell और कन्वेक्टिव फ्लो। ओके, वही सारी चीज़ें जो हमने पहले पढ़ी है। ठीक है, अब ये हो गया। Heat within the earth comes from a two main sources. अब ये आता है कि हीट जो है हमारी अर्थ के कहीं ना कहीं तो कोई सोर्सेज होगा जो मैग्मा में इतना मतलब कि मैग्मा बन रहा है, जो रॉक्स हमारे अर्थ के नीचे जा रहे हैं, जो हमारी पूरी की पूरी इतनी बड़ी बड़ी हमारी क्रस्ट जा रही है, ओशनिक क्रस्ट जा रही है, और ये जाके प्लेट जो है वहाँ पर जाके मैग्मा में कन्वर्ट हो जाती है। तो ये यहाँ पर दो मेन सोर्स है जिनकी वजह से हमारा जो है मैग्मा वगैरह और कंटिन्यूसली हीट वगैरह वहाँ पर बन रही है। पहला है radioactive decay and residual residual heat. Arthur Holmes first considered this idea in nineteen thirties, which later influenced Harry Hess thinking about a sea floor spreading. फिर यही बात यहाँ पर कही गई है, इसके बारे में आर्थर होम्स से पहले ही कुछ आइडिया दे दिया था, लेकिन जो मेन देखा जाए तो हाइपोथेसिस दिया गया वो हमारे Harry Hess sea floor spreading के तौर पे दिया गया।
अब ये सबसे इंपॉर्टेंट है, आप कह सकते हैं कंक्लूजन है सारी चीज़ का जो हमने पढ़ा। The driving force behind the plate movement, the slow movement of hot softened mantle that lies below the rigid plate. यहाँ पर वही कहा जा रहा है कि जो ड्राइविंग फोर्स है बिहाइंड the plate movement की, जो सबसे मेन ड्राइविंग फोर्स है वो है slow movement of hot softened mantle that lies below the rigid plate plates, इसकी बात हो रही है। अब यही तो है पूरा प्लेट में मूवमेंट कराने के लिए, चाहे वो फिर ओशन की प्लेट हो चाहे फिर वो कॉन्टिनेंट की हो, कहीं ना कहीं मैग्मा अपनी डायरेक्शन चेंज करते हैं, डाइवर्ज होते हैं एक दूसरे से, तो उससे क्या होता है इरप्शन वगैरह होते हैं और यही मूवमेंट कराते हैं कहीं ना कहीं। अगर कन्वर्ज हो रहा है, एक साथ में जा रहे हैं तो कन्वर्ज हो जा रही है हमारी प्लेट, तो ये एक बहुत बड़ा रोल है और कंक्लूजिंग भी एक तरीके से आप इसे ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, हमारी जो मूवमेंट ऑफ इंडियन प्लेट, अब इंडियन प्लेट के बारे में हम पढ़ेंगे और इसकी मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको डायग्राम दिखा दूं। ये अगर हम देखें तो अल्फ्रेड वेगनर कहते हैं two point five million years ago हमारा पेंजिया था, then फिर उसमें तेतसी ने लैटिट्यूडनल एक स्प्लिट डाल दिया, ड्रिफ्ट डाल दिया, जिसकी वजह से हमारा लोरेशिया बन गया, गोंडवाना बन गया। अभी आप देखें तो इंडिया अगर आप देखें तो यहाँ पर है। फिर क्या होता है, फिर कुछ दिन बाद थोड़ा सा ऊपर आता है इंडिया, यहाँ आ जाता है सौ मिलियन ईयर्स अगो, फिर इतना हो जाता है। फिर फाइनली ये जो प्लेट है उठ करके आ करके कहाँ लगती है, ये सीधा आकर के यूरेशियन प्लेट में जुड़ जाती है। यहाँ हमारा आज इंडिया देखने के लिए मिल जाता है। तो ये चेंज जो है बहुत मिलियन ईयर्स में हुआ है और इस चेंजेस को हम और अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे आखिर क्या इसमें वो रहा और कैसे क्या हुआ। अब एक क्वेश्चन ये आना चाहिए आपके दिमाग में कि आज जो हमें हिमालय देखने के लिए मिलते हैं उनमें वॉल्केनिक इरप्शन क्यों नहीं होता। आपको मैंने पहले पढ़ाया था, अगर आपने समझा होगा कॉन्सेप्ट को अच्छे से तो आप मुझे जवाब दे देंगे कि उसके पीछे रीज़न है कि इसलिए नहीं होता। और एक क्वेश्चन और है कि अगर वहाँ पर वो हिमालयाज़ हमारे जो है वो उनकी हाइट इतनी क्यों है, बहुत ज़्यादा हाइट है, नॉर्मल हाइट से भी ज़्यादा हमारे हाइट देखने के लिए मिल जाती है। तो इसके पीछे हमें देखना पड़ेगा कि आखिर वॉल्केनिक इरप्शन क्यों नहीं हो रहा, और दूसरा हाइट इतनी बड़ी क्यों है। इसके पीछे के क्वेश्चन को हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, इसका आंसर ढूंढने की कोशिश करेंगे। तो जैसे जैसे आप देखें तो यहाँ पर अगर आप गौर करें तो यहाँ पर आपको कितनी प्लेट देखने के लिए मिल रही है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही है एक प्लेट ये है यूरेशियन प्लेट आपकी एक, यानी कि ये ओशन है, ओशन के नीचे कोई ना कोई प्लेट रही होगी, ओशनिक प्लेट रही होगी रही होगी ओशनिक प्लेट, और ये एक हमारी इंडिया की एक कॉन्टिनेंटल प्लेट है। फिर धीरे धीरे क्या कर रहा है, ये आगे बढ़ रहा है। अब और डायग्राम से आपको मैं दिखाता हूँ, ये रहा यहाँ पर। अब धीरे धीरे ये जब आगे बढ़ रहा है, ईयर बाय ईयर आगे बढ़ रहा है, तो क्या हो रहा है, यहाँ पर कोई ओशनिक प्लेट रही होगी, हमारी ओशनिक प्लेट रही होगी। तो सबसे पहले क्या हुआ होगा, हमारी जो ओशनिक प्लेट है और हमारी जो यूरेशियन प्लेट है इसमें क्या हुआ होगा, इसमें हुआ होगा कन्वर्जन। क्या हुआ होगा? कन्वर्जन। क्योंकि इंडिया वाली प्लेट जब लगेगी यहाँ से उठ करके जाएगी, जैसे आप डायग्राम में देखें ये धीरे धीरे जाएगी, तो ये जो हमारी ओशियनिक प्लेट है नीचे, ये हमारी जो ओशियनिक प्लेट है नीचे, तो ये कन्वर्ज होगी किससे? यूरेशियन प्लेट से, पहले पहले उससे होगी। तो हुआ क्या होगा, जब ये कन्वर्ज हुई होगी यूरेशियन प्लेट से, कौन सी? ओशियनिक। और मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया था, जब कोई प्लेट, ओशियनिक प्लेट आपकी कॉन्टिनेंटल प्लेट से कन्वर्ज होती है तो क्या होता है, तो क्या होता है, जो हमारी ओशियनिक प्लेट है, ओके, हमारी जो ओशियनिक प्लेट है वो सबडक्ट कर जाती है, वो नीचे चली जाती है, मैग्मा तक पहुंच जाती है, क्योंकि वो हैवी होती है। किससे बनी होती है? बसाल्टिक रॉक से बनी होती है, इस वजह से वो नीचे तक चली जाती है। तो यहाँ क्या हुआ होगा, जब वो नीचे गई होगी तो यहाँ पर माउंटेन बन गए, यहाँ पर हिमालय बन गए, और उनमें से वॉल्केनिक इरप्शन भी हुआ, उनमें से वॉल्केनिक इरप्शन भी हुआ। इरप्शन क्यों हुआ? क्योंकि हमारी जो ओशियनिक प्लेट थी वो नीचे तक सबडक्ट कर गई, उसकी वजह से यहाँ पर हिमालय बन गए और हमें यहाँ पर वॉल्केनिक इरप्शन भी देखने के लिए मिला। फिर धीरे धीरे हमारी जो है आखिर में आकर के अब यहाँ पर क्या हुआ, हमारी जो इंडिया की प्लेट थी, फिर यहाँ पर आके हमारी इंडिया की प्लेट भी सबडक्ट होती है। अब क्या हो रहा है, अब जो है यहाँ पर अगर आप देखें कॉन्टिनेंट था, फिर यहाँ ओशियनिक प्लेट थी, फिर यहाँ पर कॉन्टिनेंट प्लेट थी। यहाँ पर देखें आपकी क्या है, कॉन्टिनेंट प्लेट है, फिर ओशियनिक प्लेट है, यहाँ पर फिर कॉन्टिनेंट प्लेट है। अब यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर दोनों ही कॉन्टिनेंट प्लेट है, अब आके जो मिल रही हैं दोनों कॉन्टिनेंट प्लेट मिल रही हैं। तो इस सिचुएशन में क्या होगा, जब दो कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट मिलती हैं, तो मैंने आपको क्या बताया था, कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट मिलती हैं तो अर्थक्वेक आने के चांसेस रहते हैं, लेकिन इरप्शन वगैरह आने के चांसेस नहीं रहते हैं। अर्थक्वेक प्रोन एरिया बन जाएगा ये, लेकिन आप कहें कि यहाँ पर इरप्शन भी होना चाहिए तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, इसके पीछे मैंने आपको रीज़न भी बताया था कि दो कॉन्टिनेंट प्लेट जब आपस में मिलती हैं तो वो इतनी गहराई तक नहीं जा पाती, एस्थेनोस्फीयर तक नहीं जा पाती कि उसमें कोई इरप्शन देखने के लिए मिले। तो अब क्या हुआ, यहाँ पर ऑलरेडी पहले यहाँ पर यूरेशियन प्लेट यूरेशियन प्लेट जो है हमारी ओशियनिक प्लेट के साथ कन्वर्ज हो चुकी थी, तो जिसकी वजह से Himalaya like structure, Himalaya like बन गए थे यहाँ पर। फिर जब हमारी कॉन्टिनेंट दोबारा कन्वर्ज हुई तो इससे क्या हुआ, यहाँ पर दोबारा एक अपलिफ्ट हुआ, अपलिफ्ट हुए, फिर वहाँ पर एक और हिमालय बने, इसलिए इनकी जो लेंथ थी वो और बढ़ गई। ठीक है, दोनों क्वेश्चन के आंसर मिल गए हमें। इरप्शन क्यों नहीं हुआ, क्योंकि अब हमारी यहाँ पर पहले होते थे इरप्शन जब ओशियनिक प्लेट से कन्वर्ज हुए, लेकिन अब इसलिए नहीं होते क्योंकि अब कॉन्टिनेंट कॉन्टिनेंट प्लेट आपस में मिली है। ठीक है, और दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या था कि कॉन्टिनेंट का पहला क्वेश्चन था हमारा कि ये हमारा कि इरप्शन क्यों नहीं होता, और दूसरा हमारा एक क्वेश्चन था कि हमारे हिमालय की हाइट वगैरह क्यों इतनी ऊंची है। तो मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर दो बार कन्वर्जन हुआ है, पहले ओशियनिक से ओशियनिक प्लेट से, फिर कॉन्टिनेंटल प्लेट से। I hope आपको समझ में आया होगा। वही सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। अब यहाँ पर देखें तो the Indian plate includes a peninsular peninsular India and the Australian continental portion. यहाँ कह रहा है जो इंडियन प्लेट इंक्लूड्स करती है वो कौन सा हिस्सा करती है, ये आप डायग्राम से देखिए। इंडियन प्लेट के अंदर आपका ये जो पेनिनसुलर वाला रीजन है, ठीक है, नीचे वाला जो जितना रीजन है साउथ का, और ये आपका ऑस्ट्रेलियन प्लेट, ये सारा क्या हमारे इंडियन प्लेट के अंदर आता है, ये यहाँ पर बोला गया है। तो यहाँ पर ये बोला गया है the subduction zone along the Himalayas from the northern plate boundary in the form of continent, इस जगह कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस। अब यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर जो मैंने अभी आपको डायग्राम में दिखाया, ये जो इंडिया था ये जाके किससे, यूरेशियन प्लेट से मिल गया, तो यहाँ पर कॉन्टिनेंट कन्वर्जेंस हो रहा है, ठीक है, कॉन्टिनेंट कन्वर्जन हो रहा है। अब यही आप इन the east में चले जाए, it extend through a Rakhine Yoma mountain of Myanmar towards the island arc along the Java trench. ये अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको इस साइड वाले रीजन की बात कर रहा है, ये पूरा यहाँ तक आपका जावा ट्रेंच तक गया है, ये ये आपके ईस्ट वाली रीजन की बात कर रहा है। The eastern margin is the spreading side like to the east of Australia in the form of ocean region the South Pacific and the western margin follows the Kirthar mountain of Pakistan. अब ये वेस्टर्न हमारी इंडिया प्लेट के वेस्टर्न वाले बात की बात कर रहा है, तो पाकिस्तान से तो किरतार माउंटेन, तो ये हमारा वेस्ट वाले रीजन में यहाँ पर अटैच है। और अगर आप ऐसे ही आप जाएं in the south, the boundary between India and Antarctica is also marked as a oceanic ridge. अभी अगर आप नीचे जाएं तो ये पूरा एक आपका ओशियनिक, आपकी ये अंटार्कटिक प्लेट से मिली हुई है हमारी इंडिया ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलियन प्लेट जो मिली हुई है हमारी अंटार्कटिका प्लेट से मिली हुई है। पूरा यहाँ पर एक मिड ओशियनिक रिज बनता है। यहाँ पर क्या हो रहा है, डाइवर्जेंट हो रहा है, दोनों प्लेट में डाइवर्जेंट हो रहा है। तो ये चीज़ आपको समझ रही समझनी है, ठीक है। वही सब यहाँ लिखा है। In the south the boundary between India and Antarctica plate is also marked as a oceanic ridge divergent boundary, ठीक है। क्या हो रहा है, डाइवर्जेंट हो रहा है boundary and runs in a west east direction merging into a spreading side a little south of New Zealand. यहाँ से आप देखें तो ये पूरा साउथ में मर्ज होते होते ये कहाँ के हो रहा है आपका, मिल रहा है न्यूजीलैंड में। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर समझाई गई हैं। और मैंने आपको बताया स्प्रेडिंग साइड के बारे में ही बताया था, जहाँ से मिड ओशन रिज क्रिएट होता है हमारा, जहाँ पर रिफ्ट सिस्टम क्रिएट होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, स्प्रेडिंग साइड कहते हैं। सबडक्शन जहाँ पर हमारी दो प्लेट मर्ज हो जाती हैं और एक हमारी प्लेट नीचे चली जाती है मैग्मा तक, उसे सबडक्शन जोन कहते हैं। तो I hope आपको समझ में आएगा और ये सारी चीज़ें वही लिखी हुई हैं जो मैंने आपको इस डायग्राम के थ्रू समझाया। एक बार देख लेते हैं।
India collide with Asia about forty to fifteen million year ago, causing rapid uplift of the Himalayas. Okay, जब वो कोलाइड हुआ एशिया के साथ अपना यानी यूरेशियन प्लेट के साथ जब कोलाइड हुआ आज से चालीस से पचास मिलियन ईयर्स अगो, तो क्या हुआ, अपलिफ्ट हुए, हिमालयाज बने। The two major plate was separated by the Tethys Sea and the Tibetan block was close to Asiatic land mass. वही सब बात कही कि यहाँ पर टीथस सी की वजह से सेपरेट हुई दो प्लेट। और during the movement of the Indian plate toward the Eurasian plate a major event that occurred was the outpouring of lava and formation of Deccan traps. हाँ, ये एक पॉइंट है जो समझाने वाला है। देखो गाइस, <clears throat> यहाँ क्या हुआ, जब हमारी हम जब हमारा इंडियन प्लेट उठ करके जा रही थी, और यानी कि ये पूरा प्रोसेस है यहाँ पर अगर आप देखें तो ये पूरा यहाँ से उठ उठ के धीरे धीरे मूवमेंट जब हो रही थी, तो जब हमारी प्लेट यहाँ बीच में कहीं पहुँची, बीच में रास्ते में क्या हुआ, यहाँ पर आपको मैंने पढ़ाए थे अभी, हमने देखा था हॉटस्पॉट पढ़े थे हमने, जहाँ पर वॉल्केनिक इरप्शन देखने के लिए मिल जाता है। हॉटस्पॉट ऐसे रीजन होता है जहाँ पर आपका मैग्मा का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, वहाँ से इरप्शन कभी भी हो सकता है। तो जब हमारी ये प्लेट मूवमेंट कर रही थी तो यहाँ पर ही कोई हॉटस्पॉट थे, तो उन हॉटस्पॉट्स की वजह से क्या हुआ, यहाँ पर प्लेट में फिर इरप्शन हो गए, इरप्शन हुआ और पूरा वो पूरा जो था इरप्शन, पूरा जो लावा था वो फैल गया उस रीजन में, गुजरात वाले रीजन में, और उसकी वजह से क्या हो गया, वो रीजन हमारा एक पूरा प्लेटू बन गया। एंड then यहाँ पर हम कह रहे हैं Deccan trap, formation of Deccan trap वहाँ पर हो गया। वहाँ की सॉइल भी आप देखें तो ब्लैक पाई जाती है। During the movement of Indian plate toward the Eurasian plate, यहाँ पर देखो बता रहे हैं जब मूवमेंट हो रही थी इंडियन प्लेट की किसकी तरफ, यूरेशियन प्लेट की तरफ, a major event that occurred as the outpouring of lava and formation of the Deccan trap. मतलब उसी वक्त वहाँ पर कोई हॉटस्पॉट जो है इरप्ट कर गया होगा और जो हमारा वो सारा उसका जो इरप्शन था, वो लावा जो था वो हमारी जो इंडियन प्लेट थी उसमें जाके फैल गया, तो वो डेक्कन ट्रैप पूरा फॉर्मेशन हो गई वहाँ पर। From forty million years ago and thereafter the event of formation of the Himalayas took place. Scientists believe that the process is still continuing and the height of the Himalayas is rising even to this date. यहाँ पर वही कहा जा रहा है जैसे पहले से सब कुछ चेंजेस होता हुआ आ रहा है, फॉर्मेशन हुई है हिमालयाज़ की और वो भी प्रोसेस अभी भी चल रहा है। साइंटिस्ट कहते हैं अभी भी वो प्रोसेस चल रहा है और वो चलता रहेगा। ये आज का हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई होगी तो प्लीज़ कमेंट करें, मैं कमेंट में आपका जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो प्लीज़ फीडबैक दें, मैं उस पर इम्प्रूव करने की भी पूरी कोशिश करूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। और अब हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, chapter number five, minerals and rocks. तब तक के लिए बाय गाइस।